Hey everyone, welcome back to my channel FOODY NAMASTE. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज बनाएंगे काली मसूर दाल तड़का बिल्कुल ढाबा स्टाइल में। तो जिसके लिए मैंने ले ली है दाल एक बोल। काली वाली जो मसूर दाल खड़ी वाली होती है ना फ्रेंड्स, वो दाल लेनी है और इसको एक से दो घंटे भिगा देंगे पानी में अच्छे से। तो वॉश करके मैंने पानी में अच्छे से भिगा दी है। अब ले लेंगे प्रेशर कुकर। प्रेशर कुकर में ये भीगी हुई दाल को डाल देंगे। देखिए दाल को मैंने डाल दिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी इतना ही डालेंगे कि हमारी दाल अच्छे से प्रेशर कुकर में डूब जाए। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि इसका पानी सहित ही हमको दाल को यूज़ करना है। अब इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और हल्दी पाउडर आधा चम्मच। सभी चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा करके बंद कर देंगे और इसको गैस ऑन करके रख देंगे। तो चलिए दाल को पका लेते हैं। फ्रेंड, इसमें एक से दो सीटी करनी है। आपके प्रेशर कुकर में जल्दी से आ जाती है तो दो तीन सीटी भी कर सकते हैं या दो या तीन विसल काफ़ी हैं। तो चलिए फ्रेंड, देखिए विसल आ गई है और दाल अच्छे से पक गई है। तो चलिए चेक कर लेते हैं दाल को। ये देखिए बहुत अच्छे से कुक हो गई है। एक स्पून से देखेंगे, ये देखिए दाल अच्छे से फूल गई है, अच्छे से पक चुकी है, बिल्कुल गाढ़ी दाल तैयार हो गई है। तो चलिए आगे की प्रोसेस में बढ़ते हैं फ्रेंड्स। चलिए अब रख देंगे गैस पे एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल देंगे ऑयल। ऑयल आप जो खाना पसंद करते हैं वो ऑयल यूज़ कर लें। अब ऑयल में डाल देंगे जीरा एक चम्मच। जीरे को अच्छे से भुन जाने देंगे। फिर दो चुटकी हींग पाउडर डाल देंगे। अब इसके बाद मैंने एक प्याज को पीस लिया था, एक बड़े साइज़ का प्याज था, उसको पेस्ट कर लिया है। प्याज को डाल देंगे और अच्छे से भूनेंगे। प्याज को फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी तरह से भूनना है, बिल्कुल कच्ची स्मेल नहीं आनी चाहिए। अब एक चम्मच के लगभग लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे इसी समय। अब इसको भी अच्छे से प्याज के साथ भून लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से ब्राउन हो गया है प्याज। देखिए ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो गया है, तो बहुत अच्छे से भुन गया है। अब इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर एक चम्मच। अब ये रेड चिली पाउडर है एक चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है फ्रेंड्स, कलर अच्छा आता है इससे, इसको डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला अच्छे से भूनना है फ्रेंड्स। अब ले लेंगे टमाटर प्यूरी। ये मैंने दो टमाटर को मिक्सर में पीस लिया है, तो दो टमाटर की प्यूरी तैयार कर ली है, इसको इसी समय डाल देंगे और भूनेंगे अच्छे से। मसालों को बहुत ही अच्छे तरह से भूनना, ये तब तक भूनना है जब तक इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए। अब इसमें डाल देंगे सब्जी मसाला, गरम मसाला सब एक एक चम्मच। और फ्रेंड्स ये मैंने थोड़ा सा राजमा मसाला लिया एक चम्मच, आप भी ट्राई करके देखिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इससे। अब ये थोड़ा सा नमक डाल देंगे क्योंकि नमक पहले ही दाल में डाला हुआ है, तो बहुत थोड़ा सा नमक डालेंगे फ्रेंड, ज़्यादा नमक नहीं डालना है। अब अच्छे सभी को डालकर मिक्स कर लेंगे।
मसालों के साथ टमाटर प्यूरी को बहुत अच्छे से भूनना है। देखिए इसका ऑयल जो है ना थोड़ा थोड़ा सा अलग होने लगा है। तो देखिए ऑयल सेपरेट हो जाए तब तक हमको भूनना है मसाले को। बहुत अच्छे से भुन गया है ये। अब इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी एक चम्मच, क्रश करके डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और ये एक से दो चम्मच मलाई ले ली है, जो घर के दूध की जमी मलाई होती है ना, उसको फेंट करके डाल देना है इसी समय पर। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। अब मलाई, कसूरी मेथी और मसाले, प्यूरी वगैरह जो है सब अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। देखिए बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसको दो मिनट तक भूनते रहेंगे। देखिए अच्छे से कलर आ गया है बहुत अच्छा हमारी प्यूरी का। देखिए ऑयल सेपरेट हो गया फ्रेंड, पास से देख लीजिए, बिल्कुल ऑयल बिल्कुल सेपरेट है, बहुत अच्छे से मसाला तैयार हुआ है। अब जो अपनी मसूर की दाल थी ना फ्रेंड्स, उबाल के रखी थी, वो इसी समय पर डाल देंगे। तो चलिए इसको डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स करना है अब हमको। तो देखिए चलाते हुए मिक्स करेंगे। देखिए बहुत ही अच्छी दाल बनकर ही तैयार होगी। ये बहुत ही protein से भरी हुई दाल होती है, इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में protein पाया जाता है। तो इस दाल को हमें अपने खाने में ज़रूर शामिल करना चाहिए। ये देखिए बहुत ही अच्छी बन के तैयार हो गई। ज़्यादातर लोग लाल मसूर का यूज़ करते हैं फ्रेंड्स, काली मसूर बहुत ही टेस्टी बनती है। अब इसको ढक कर दो तीन मिनट तक और पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स दो तीन मिनट हो गए हमारे। अब ये अच्छे से उबल रही दाल, सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। देखिए दाल अच्छे से पक गई है। इसको उबलते हुए तीन चार मिनट हो गए हैं और पहले से उबली हुई दाल थी तो इसको और नहीं ज़्यादा पकाना है। ये बिल्कुल बढ़िया बन कर के तैयार है, ना ही पतली है ना ही बहुत गाढ़ी है, बिल्कुल ढाबा स्टाइल है, मस्त बनकर तैयार हुई है। देखिए अब फ्रेंड्स इसमें हरी धनिया कटी हुई डाल देंगे। हरी धनिया से टेस्ट और ही बढ़ जाएगा। अब ये देखिए पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। अब इसमें कुछ भी नहीं और करना है, तो बस गैस बंद करके इसको सर्व कर लेते हैं। देखिए फटाफट से इसको मैं सर्व कर ले रही हूँ। गर्मा गर्म टेस्टी दाल बनकर तैयार हो गई है मलका मसूर की। आ जाइए फ्रेंड्स आप लोग भी। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच देसी घी, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा और भी बढ़ जाएगा इस दाल का स्वाद। इसको ज़रूर डालिएगा, ऊपर से मिक्स कर दीजिए। अच्छे से मिक्स कर दिया है दाल में देसी घी को। अब ये फ्लेवर चार गुना बढ़ जाएगा इस दाल का। फ्रेंड्स अगर आज की रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आ रही हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर किया करें। चैनल पर फ्रेंड्स अगर पहली बार आ रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के लिए, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।